आज मैं लाई हूँ आपके लिए बहुत ही स्पेशल रेसिपी जिसका नाम है bombay sandwich. ये बॉम्बे स्टाइल के जो सैंडविच है ना, इससे फाइव मिनट रेसिपी है। घर में बच्चों से लेकर बड़ों तक कोई भी इसे बना सकता है झटपट और फटाफट। ये बनाने में आसान तो है ही, साथ में खाने में है बहुत ही टेस्टी डिलीशियस। एक बार जो आप बनाएंगे ना, बार बार बनाने का मन करेगा क्योंकि ये फाइव मिनट रेसिपी है, इसमें आपको टाम टमेरा नहीं फैलाना पड़ता और झटपट से बन जाती है। तो चलिए देख लेते हैं इसकी रेसिपी। इसे बनाने के लिए आपको लेनी है यहाँ पे चार ब्रेड, उसे असेंबल करना है और साइड से इसकी कट कर देनी है। मैंने यहाँ पे जो ब्रेड ली है वो आटा ब्रेड ली है, आप चाहें तो मैदा ब्रेड भी ले सकते हैं। ब्रेड चाहे आप कोई सी भी लें, इस सैंडविच का टेस्ट जो है ज़बरदस्त रहेगा दोनों ही ब्रेड में। साइड्स कट करने के बाद आप कुछ इस तरीके से असेंबल कर लीजिएगा। उसके बाद ब्रेड की एक साइड पे हम लगाएंगे बटर, पूरी ब्रेड पे अच्छे से स्प्रेड कर लेंगे। ऐसे ही दूसरी ब्रेड पे भी स्प्रेड कर लेंगे। दो bombay sandwich मैं यहाँ पे रेडी कर रही हूँ। सैंडविच के एक स्लाइस पे हमें लगाना है बटर और दूसरी स्लाइस पे लगाना है हरी चटनी। अच्छे से स्प्रेड करनी है हरी चटनी, बिल्कुल भी कंजूसी मत कीजिएगा हरी चटनी लगाने में। जो हरी चटनी है वो ही स्पेशल है, इस रेसिपी की जान है। तो उसका लिंक मैं आपको ऊपर प्रोवाइड कर रही हूँ, आप चेक कर सकते हैं अपनी स्क्रीन पे, देख लीजिएगा, देख लीजिएगा आप हरी चटनी की रेसिपी। उससे पहले इस रेसिपी को कंप्लीट कर लीजिए। जो ब्रेड के स्लाइसेस हैं हमारे रेडी हैं। अब इसके अंदर जो हमें स्टफिंग करनी है वो रेडी कर लेते हैं। मैंने यहाँ पे ऑलरेडी कट करके रखे हैं अनियन, प्याज, खीरा, टमाटर और बॉयल्ड आलू के स्लाइसेस बारीक वाले कट कर लेने हैं और ऐसे असेंबल करना है हमें सैंडविच। चार पीस अनियन के हर ब्रेड के स्लाइस पे और चार ही खीरे के पीस हर ब्रेड के पीस पे। दो सैंडविच हैं तो दो की स्टफिंग मैं आपको यहाँ पे करके दिखा रही हूँ। अब लगाएंगे टमाटर। रेसिपी तो अभी बाकी है पर उससे पहले एक काम कर लेते हैं। अगर आप चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें इस चैनल को और साथ ही बेल बटन प्रेस कर दें लेटेस्ट अपडेट्स एंड नोटिफिकेशन के लिए। टमाटर असेंबल करने के बाद इस पे लगाएंगे आलू की स्लाइसेस। बॉयल्ड आलू लेना है, उसकी पतली पतली स्लाइसेस काट के लगानी है। ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, bombay sandwich में आलू का टेस्ट एक ज़बरदस्त टेस्ट देता है। सारी चीज़ों को अच्छे से असेंबल करने के बाद इस पे बुरकेंगे मसाले। सबसे पहले मैंने डाला चाट मसाला ढेर सारा, उसके बाद डाला जीरा पाउडर। नॉर्मल जीरा रोस्ट करने के बाद उसे दरदरा पीस लिया है मिक्सी में। साथ ही साथ इस पे डालेंगे काला मसाला और थोड़ी सी काली मिर्च का पाउडर। जो दूसरा bombay sandwich है उसे भी ऐसे ही तैयार कर लेंगे। चाट मसाला, भुना जीरा, काला नमक और साथ ही साथ काली मिर्च पाउडर। अब दूसरी स्लाइस जिस पे बटर लगाया था उससे इस सैंडविच को ढक देंगे।
सैंडविच अभी कंप्लीट नहीं हुआ है, इस पे लगाएंगे टमाटो केचप ढेर सारी और इसे स्प्रेड करेंगे नाइफ़ की मदद से इवनली, ताकि पूरी जो ब्रेड है वो सॉस से कवर हो जाए। अब इसे कट करेंगे अपनी मनचाही शेप में। डायगनली भी आप कट कर सकते हैं, स्क्वायर में चाहें तो उसमें भी कट कर सकते हैं। और रेडी है ये tasty delicious Bombay sandwich within no time. Instant recipe है ये, घर बैठे आप अपने bombay sandwich का मज़ा ले सकते हैं। मुझसे तो और अब इंतज़ार नहीं होता, मैं ही खाने जा रही हूँ ये bombay sandwich. आप भी बनाएं और खाएं और शेयर करें मेरे साथ अपने सजेशंस एंड कमेंट्स कि कैसी लगी आप सबको ये रेसिपी। मैं मिलूंगी ऐसी ही और टेस्टी डिलीशियस इंस्टेंट recipes के साथ। तब तक के लिए good bye, take care, don't forget to like, share and subscribe.